असलाम लेकूम मैं सेधा नाहिदा खादरी अन्नार के 24 ने से आज हम गांदी पर होना हैं यहाँ पर आज सोनिया गांदी मिसेश सोनिया गांदी का बर्तडे सेलिपरेट किया जा रहा है अज यहाँ पर एक बहुत इबड़ा प्रोग्राम और्गनाइज भी किया गया है आईए इसी के एक रिपोर्ट हम आपको दिखाते हैं जैसे के आप लोग को जानते हैं मिसेश सोनिया गांदी का आज जो बर्तडे का सेलिपरेशन किया गया इसी मौखे पर एक प्रोग्राम और्गनाइज किया है इसके अफजल सहाब ने आईए औरनी से हम कुछ इसके बारे मुबारक बात लेते हैं सोनिया गांदी जी आज यूनाटेट यूपी एचेर परसन सदर आलेंडिया का अंग्रेस कमिटी शिर्मती सोनिया गांदी की एक्षित तरवी साल गिरा की तकरीब हम बिला लहाज मजब मिलत शाहर की रिवायती फिराख दिली और खुश खलकी का मुझारा करते हुए परकाश हम हाल गांदी भून में एत्माम करे हैं जिसमें मुक्तलिफ मकातब ख्याल बिल्खुस तालेबात के अलावा मैक अवेशन अकडिमी के भी करता धरता और उनके स्टाफ मतालखिन ने भी शिर्कत की ये बात हमारे लिए बाएसे तमानेत और बाएसे सद्दिब तक हैं चुक्रिमती सोनिया गांदी की खिदमत हिंदुस्तान की अवाम के लिए काबल-बादर और नाकाबल फरामोश हैं मैं समझता हूँ कि तारिक लिखने वाला मौरिक जब तारिक के निगार खाने में श्रीमती सोनिया गांदी की पैदाश चे लेकर आज आखरी सांस तक जब हाला तक खलम बंद करेगा तो यखिनन शिर्मती सोनिया गांदी की तस्विर शाय करके तहरीर लिखेगा कि नसल इंसानी के योगा लोग हैं जो ना सिर्फ मुल्गीर बलके आलमगीर इंसानित के तारीख में लिखे जाने के खाबिल नहीं क्योंकि श्रीमती सोनिया गांदी ने अलालत के बाइस उन्होंने इस ओधे से सुबगदोश होने का एलान किया है और जानेशिन की हैसे से सियासी बस्रोत जवास साल खायत राहूल गांदी जो आल इंडिया कांग्रिस कमेटी के नाइब सदर हैं उनको अपना जानेशिन के लिए मुन्तखिब किया है और इस मौकिब पर मैं आर्लिंडिया कांग्रिस कमिटी को दिल की गायरों सो मबारक बात पेश करता हूँ कि उन्होंने जमा साल सियासी खायत राउल गांधी का बिला मुखाबला इंतखाब करके एक अच्छी और यादगार मिसाल खायम किये और साथे साथ आज परकेशम हाल में अभी हमारे वी अन्मंतरो साब जो साबक सदर कांग्रिस हैं और विनूत कुमार जी जो चार ममालिक के उनों सफिर के हैसे से भी अपने फराइज अंजाम जी हैं वो हमारे आज महमाना ने खुसूसी थे और साथे साथ जो पांच साथ और हाट तारिक को इसी परकेशम हाल में तालीमी मुखाब्लेदात का इतमाम गया गया जिसमें दोनों शारों के मुक्तली मदारिस और कालिजस के तुल्बा के अलावा टालवात की अक्सेरेट ने इसमें शिर्कत करके शिर्मती सोन्या गांडी के को और भी तमानित पेश की है यखिनन नई नए नसल को मैं मुवारणबाद पेश करता हूँ कि सुनिया गांदी के तालुक से उन्होंने बहुती बसीरत अप्रोश ख्यालत का इजार किया, उन्में मैसुस हुआ, जजस साहिबान ने भी मैसुस किया है कि एक तहरीरी सलाइट और तक्रीरी खुबत को उजागर करना हमारा नजबुलेन है, इस पेशे नज़र मैं हमारे जिद्टे भी हमारे सकास कर, मारे कर्मिनेर्स जणाब सेद काजिम उसन साहब, स्यद अली सादक साथ, एजात साथ, ममद इम्तियास साहब, सैद स्ल्तान साहब, मुझीबुल रह्मान साहब, खादर शरीप साहब जो हमारे इंटरनेशनल काम्योंडेने, उनका भी, आज के कि इस प्रोर्ग्राम में उनके भी जो इसत्रा के तावुन रहा हैं मैं उनको दिल की गाहरांं से मैं करता हूं के शेह मेक एवेशन एकाडिमी को ठाव म हम्यद्र में। किराट है कि वो सोनिया गांदी के जल्से में सालगीरा की पुर्मसरत तक्रीब में शिर्कत करके वो भी जो एक राजी तर्सिन प्रेश कर रहे हैं। इटली में पैदा हुई लेकिन हिंदुस्तान को उन्हों अपना मुल्क बनाया और यहां के लोगों ने उनको इतना चाहा कि उनको प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए कहा तो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर की सीट को ठोकर मारते वे खौम की खिद्मात करने के लिए उन्हों ने फैसला गिया अभी मैं मेडम सुनिया गांदी को एक्टर्वी सालगिरा की मुबारिक बात देता हूँ इसी के साथ खुदाहफीज जै हिन जै कांग्रेस सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रिया आदा करता हूँ खास दोर पर अफजल साहब का कि मुझे यहां आने की दावत दी और मुझे इस काबिल समझा कि आपके दर्मियान आपको कुछ दिल्चस्पी का सामान फराहम करूँ इसके साथ साथ मैं सुनिया गान्दी मैडम को मुबारक बात पेश करता हूँ उनकी 71st birthday की इससे उपर उठके जो बात सूचने की और समझने की है वो यह है कि मजभव मिलत धर्म रिलिजिन इन सबसे उपर जो चीज है वो है इनसानियत इनसान पहले इनसान हो बाद में वो किसी भी मुल्क का हो या किसी भी मजभव का हो तो यह पेगाम उनोंने दिया है हमें कि एक इटाली की खातून होकर हिंदूस्तान के लोगों की खिदमत कर रही है और यहां पर सबको अपना बनाया है उनोंने तो होना यही चाहिए कि पूरी दुनिया की जितने बांडरीज प्रश्टा हमारा हम बुल बुले हैं इसकी ये गुल सिता हमारा सुनिया गांधी साहिबा हिंद्रस्तान के लिए ये खाब देखती हैं आज उनका सालगिरा है ये सालगिरा उनको मबारक उनकी लंबी उम्मिल के लिए दौा गों बहुत शुक्रिया खुदा आफिज मैं उनके आभेशन एकडिमी के अरबाब को में दिल की गरान से मबारक बात पेश करता हूँ उनकी धूरबिनी फिरासत ज्यानत अर तदबर सुलाम करता हूं कि उनुंहोंने गडरपेश जो तलबा आज है महरूम हो रहा हैं रोजगार से उनहोंने रोजगार फराम करने के के लिए ये एर्लेंट्स में वो जो है रोजगार फराम करने के लिए इनके जो भी फीस होंगी माशाला आज वो जो है एलान कर रहा है कि मेरी तरफ से याने नेशनल सालिटरी कमट्री की तरफ से जो हम करेंगे तो उनको पचास फीसद जो इनको डिसकांट करेंगे उनकी फीस लेंगे तो यकिनल मेरे को उमीदे वापसता है कि नई नसल जो आज जो है नौक्रियों के लिए जो है दरदर फिरने हैं मैं उनसे अदबन दर्खास करता हूं कि वो मैक अवेशन एकड़िमी के जिम् जो आज जो नैशनल सॉलिडेटरी कमिटी की तरफ से 71st birthday celebration हो रहा है सोनिया गांदी जी क्या जो हमको भी invite किये हैं मैं तहे दिल से पहले तो अफजल साब का बेहर शुक्रिया आदा करता हूं जो हमारे स्टूडेंट्स की हिम्मत अफजाई होसला अफजाई करते हैं और हम हमारे स्टूडेंटी नहीं बलके तमाम स्टूडेंट्स को मैं देख रहा हूं काफी चार दिन से फंक्शन चल रहा है और अलम्दल्ला हिम्मत अफजाई कर रहे हैं तो हम भी एक अफजल साब के सामने एक प्रपोजल रखे हैं कि जो कोर्सेस हमारे पास है जैसे एरपोर् मतलब पेव नहीं कर सकते हैं जो महाशरी हाला से थोड़े परिशान है वो लोग अफजल साफ से कांटाक करें और इंशालला अफजल साफ जब बता देंगे तो हम उनकी फीज 50% कंसिशन कर देंगे और सिर 50% भी उनको ट्रेनिंग देंगे ना सिर्फ बहतर ट्रेनिंग बल यह एक बेहत अच्छा अपर्चुनिटी है मैं चाहूंगा सारे जो स्टूडेंट्स जो इंटरमीडियर और ग्राजवेट कैंडिडेट्स है वो फौरी मैक अविशन अकाडेमी में कांटाक करें और इंशालला फीज में अपने जो कमी है वो भी हासिल कर लें और कोर्स से फाइदा उठाले शुक्रिया हूँ तो हैसा हूँ आब आगा ताम मैं ऐसा क्यू आपार अचा करें गाने में गाना एक तरह एक तरह एक तरह जो गाना करता मेरा मैं तू कि निचाले मेरा मैं कैसी ये दिवारती की, कैसाई जिवान वोगा ओंजो ना सरा में जो है विवारती की, क्यों की वे विवी, क्यों ऐसा क्यों करते, तो वांपने थापने, वांसा की ने का पहले ही दिखा पने, भाल पने, भाल पने, भाल पने ऐख़र चाहर रागैं तूएर तुरी तुन से वोग्राएं इजद जी, ऐजाथ जी, तुरी दोड़ाथ जी, गयाथ जी, आईजाथ, सर्यादरीजी, थाधी, हॉसेजी, तुरी तुरी थोरी तुरी बिढिकर्ट्री रेगम जी, पिश्राद॥ मैं सभी वीला शेर्मा जी और डॉकर मुदी राज जी बादर शरीफ जी और मजिन साथ और बादी बैटेव में सभी को मैं नाष्कार यहां से मैं देख निए तो सारे होजा एकड़ प्लास जैसे धित्राये को अप्छा लिए था तो बड़ी की अप्षी की सोनिया की परिष्टा है जो हमारे लिए इस दुन्या में एक सोन्या जी के रूप में आये हुआ तो ऐसे मैड़ की के अंदर के कॉंग्रेस पार्टी के काम करना मैं बहुत गर्व की बात मैंसुस करती हूँ क्योंकि उनके साथ जो मेरा रिष्टा है जो सिर्फ कॉंग्रेस पार्टी में एक महिला कॉंग्रेस के बतोर नहीं है उनका और मेरा रिष्टा एक माउ और बेटे की तरह सा रिष्टा है और हो 27 साल से मैं उनको जांती हूँ और 20 साल से ऐसा है कि जाए कि अपॉइंबें लेना घंटो बैठना ऐसा कभी नहीं होता है मैं जब भी जाती हूँ और बताती हूँ Chuck देली में हूँ, मैं आपसे मिलना है, तो दो मिनिट में मुझे अपॉइंटमेंट हो जाता है, और बिलकर यहां की परिस्तितिया अगर पीड नहीं है, कहीं पे कोई प्रोब्लम है, कोई जिक्तर है, तो मैं उनको बताते हैं, को इमिडियेट्ली वो रिक्पांड करते हैं, त जिक्तर है, तो मैं परिस्तितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितितित यज जो न जो लो, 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 लो! मुखंग जुक्लूर पुला सूलाओी एस जुद्सा का एकारा तेरा करोग्ष मिंदी इसमेज आणाड़ प्याई वहाए एक दूसी का मजिमा का तग्यारा आकारा कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. कर दो, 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 क तो otras इत्री जैमिवाई कॉसर बैगम सालिवा इन हिंदे सालिवा यहाँ देखो यहाँ देखो इसी के साथ मैं सेधा नाइदा खादरी एन आर्क्यू 24 नियूस है इसी तरह मैं आपके सामें सचाई दिखाते रहूंगी इंतजार करिए मेरे अगले नियूस का मेरे इस नियूस के पेच को लाइक करिए और यूटिब पे सबस्क्राइब करिए जैहिन